तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना क्यूंकि हो सकता है कि आपकी जो इसमें सोल्व हो जाए मैंने स्पेशली इसमें पॉइंड डाउन कर रहा है वन बाइवन जो की वीजा ओफिसर ने कल लाइव सेशन में का था और हमारे जो लाइव क्यों हमने उनसे भी किये थे उनके भी कुछ आंसर है तो आपके लिए बहुत इंपोर्डेंट है स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि psw को लेके जो भी क्राशेंन से स्टोेंट के post study work permit को लेके वो उन्होंने clear करते हुए का कि जो भी स्टुडेंट सेप्टेंबर इंटेक में अगर अपनी एजुकेशन स्टार्ट करता है या जैनुरी में स्टार्ट करता है और 6th of April 2021 या उससे पहले पहुंच जाता है तो उसको PSW गैरेंटेड मेलेगा यानि अगर आपने अपनी स्टुडी सेप्टेंबर इंटेक में स्टार्ट करी हो या जैनुरी में करी हो और किसी वज़े से आप ट्रेवल नहीं कर पाई UK आपके जो एरिया है उसमें लॉकडाउन के वज़े से या कोई भी अधर रीजन तो आप 6th of April तक भी अगर UK है और आप अपनी tier 4 visa application वहां से कर सकते हैं और सबसे important news कि UK border जो है वो international travelers के लिए अभी open है तो जो भी students के मन में ये doubt था कि हम इंडिया से वहां travel करेंगे तो हमें allowed होगा या नहीं होगा तो आप travel कर सकते हैं UK border is currently open लेकिन उसके साथ साथ ही आपको 14 days quarantine करना पड़ेगा और उसके लिए universities आपको arrangement करके दे रही है जो भी student हमारे तुरू जिन्होंने visa process कर दिया है यो जो कर रहे है वो हमारे staff में contact कर सकते हैं आपको 14 days करीब करीब सभी universities free accommodation दे रही है वो आपको पहले से advance book करके जाना होगा ताकि आपको visa entry के time पे या immigration check के time पे आप वो address submit कर सके और आपको fill करना पड़ेगा उससे पहले वो form आपके लिए mandatory होगा अगली update friends आपके लिए है कि air India ने special flights आपके लिए arrange करी हैं जिनके अंदर अब आप travel कर सकते हैं easily Air India ने flights start करी हैं और साथ ही साथ international border open है तो कोई भी अगर आपके मन में doubt था कि September intake में हम travel कर पाएंगे या नी तो वो कल clear हो चुका है कि air India के special flights वंदे भारत के तहत special extra air bubble UK के साथ agreement में extra flights औरेंज कर रहे हैं जो कि 27th of August तक travel करेंगी और उसके बाद में नई update आनी है तो 27th of August त अगली चीज की जो IHS आपको चार्ज आपको देना होगा वो 300 pounds per year के हिसाब से देना होगा और साथ ही आपका जो health certificate है जो medical certificate आपको बनवाना रहता है वो और आपके financial documents mandatory है यहाँ पे financial documents में एक update और है कि आपकी जो fixed deposits हैं वो आप use कर सकते हो साथ ही आपका bank loan आप use कर सकते हो तो यह दोनों documents आपके valid रहेंगे और साथ में जो current visa processing time my friends वो 15 days का है लेकिन जो आपको यहाँ पे एक change यह है कि sticker visa जो आता था अब तक वो आपका 30 days valid होता था लेकिन अभी जो भी student application करेंगे उनके sticker visa 30 days से change होके 90 days के लिए आपको sticker visa मिलेगा और 90 days में आप कभी भी travel कर सकते साथ ही there is no priority and super priority services यह अभी close है temporarily आप September intake में कोई प्रियरिटी है super priority visa service आपको नहीं मिलेगी and आप अपनी courses जो है online start कर सकते हैं और जैसे मैंने बताया आपको 6th of April 2021 से पहले अगर आप travel करते हैं तो आपको PSW मिलेगा साथ ही अगर आप अपने parents को ले जाना चाहते तो visitor visa services यह काफी सारी आपकी queries इसमें solve हो गई हूंगी अगर इसमें अभी भी आपको कोई question है तो आप instant reply के लिए Instagram कीजिए नीचे description पे link दिया हुआ है उसमें आप जाके Instagram पे question कर सकते हैं या फिर हमाई comment drop कर सकते हैं साथ ही अगर आपकी September intake की कोई भी application बाकी है या आप process करना चा लूग्यान चाहरूण को ओने सार्क आपकी सारी आपकी हैं सकते हैं सार्क दिर हूझ को ओना आप सकते हैं सार हमार वार्व।